जय हिंद aspirants, welcome to the channel. SSB interview को जाते समय फ़ोल्डर कैरी करना एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, क्योंकि अगर इसको आप भूल गए तो आपका एसएसबी जाना पूरी तरह से वेस्ट हो सकता है। और जब मैंने अपने एएफएसबी का वीडियो डाला था तो कमेंट सेक्शन में किसी ने कहा था कि फ़ोल्डर पर भी एक वीडियो बनाई है, कैसे ऑर्गेनाइज़ किया जाता है, तो ये बेसिक सा उसके लिए है। ये कोई स्टैंडर्ड एक तरीका नहीं है, आप अपने हिसाब से भी बना सकते हो, बट मैं बेसिक आपको बता देता हूँ। तो अगर आप ए एफ एस बी के लिए जा रहे हो तो ए एफ एस बी में आजकल क्लियरली मेंशन करते हैं कि भाई एक ही ट्रॉली बैग या ऐसा वाला आप ले आइए और इसी में आपको सारा जो अपना है मटेरियल वो डालना होता है। सो बट फिर भी बच्चे अपना पीठ पे बैग ले आते हैं तो वो मना नहीं करते हैं, बट अगर ऐसा आपका बैग है तो मान लो इसमें मेरे Documents होते थे, क्योंकि वो सारे वहाँ जाते ही आपको लगेंगे। इसमें ऊपर चेन है तो यहाँ जो आपको सुबह रिक्वायर्ड है ना वो इसमें रखिए, और जो बाकी कपड़ा है जो आगे पाँच दिन मैं मान के चलता हूँ आप सेलेक्ट हो गए तो वो सब अंदर होना चाहिए। इधर खाली मेरा पानी का बॉटल रहता था, Documents का फोल्डर और स्टेशनरी का सामान। तो ये तो हो गया आपका बैग सेट, क्योंकि एक ही बैग आजकल कैरी करने को बोलते हैं। डॉक्यूमेंटेशन में सबसे बड़ी चीज़ डॉक्यूमेंटेशन में होती है Call Letter. Call Letter में कुछ ऐसे Documents मेंशनड रहते हैं जो आपको वहाँ जाते बराबर भेज आपको दिखाने पड़ते हैं। तो ये देखो, एक अलग से फोल्डर मैंने इसके लिए ऐसे बना रखा था, प्लास्टिक का है, और इसमें वो इंडेमनिटी बॉन्ड, कैंडिडेट का declaration, questionnaire, R T P C R negative या वैक्सीनेशन का जो certificate है वो आप ऐसे अलग से निकाल के रखना। और ये एकदम पतला सा बिल्कुल फोल्डर है, क्योंकि ये जो है ये मेरी मेन फाइल है, ठीक है। तो इसके अंदर वो जाना चाहिए, इसके हिसाब से मैंने बनाया था, क्योंकि बहुत वहाँ पे ना भीड़ हो जाती है सुबह। क्या होता है reporting time पे सबको जल्दी होती है कि भाई बस में जाके मैं पहले बैठूँ। So what people do is जल्दी जल्दी में कुछ Documents भूल जाते हैं। तो ये ऐसा अगर फोल्डर आप ख़रीद लेते हो तो देखो इसमें ऊपर भी स्पेस है, नीचे आपका ये फ़ोटो स्टूडियो वगैरह, ये शायद निशांत का फाइल मैंने उठा लिया या ओके कोई बात नहीं। तो ये आपका फ़ोटो इधर रख लो, यहाँ पे पेन आ जाएगा, यहाँ पे एक्स्ट्रा कुछ एडिशनल सामान रखना। उसके बाद फोल्डर अरेंज करते समय ये जो पहला वाला है इसमें आ गए आपके सारे Original. Call Letter वगैरह इसमें मत रखना, वो जो पहले वाला है उसमें डाल देना। ये हो जाने के बाद ये जो है ये आपका सेकंड सेट है। इसमें वो कहते हैं कि भाई तीन सेट ऑफ ज़ेरॉक्स या दो सेट आप ले आओ। मैं हमेशा चार लेके जाता था, क्योंकि इन केस अगर आप रिकमेंड होते हो तो जब मैं हुआ था मेरे को चार सेट की ज़रूरत पड़ी थी। तो ये हो गया पहला सेट, ये आप मान लीजिए ये हो गया दूसरा, ये हो गया तीसरा, और ये तो हो गया आपका चौथा सेट। उसके बाद फिर इस तरफ मैं रखता था। ये सब होने के बाद मैं करता था कि ये जो मेरा बड़ा वाला फाइल है इसी में जो एक्स्ट्रा के सर्टिफिकेट्स हैं, अचीवमेंट का हो या अभी मैं आपको पूरा तो ऑफकोर्स दिखाऊंगा नहीं, Original है तो, बट ये सब मैं रख देता था इसी फाइल में। तो और ये सब हो जाने के बाद भी पीछे जो है ये पट्टी देखो, इसमें कुछ एक्स्ट्रा के पेजेस है। स्टेशनरी का सामान मैं हमेशा इसमें रखता था। तो ओवरऑल जो है आप अपना फोल्डर इस तरह से अरेंज कर लो, एक ही जगह रखो सारी चीज़ें, और इसकी वजह से डॉक्यूमेंटेशन में कुछ लॉस भी नहीं होगा।
और बैग का तो ये बेसिक चीज़ें सबको पता ही होती है, बैग कैसे अरेंज करना है। वंस दिस इज़ डन, जो फोल्डर है आपका वो इस तरह से सेट हो जाएगा। और ये बेसिक है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि बच्चों को एक एक कागज़ के टुकड़े के लिए मैंने वापस जाते देखा है। जब R T P C R बोला है तो वही लेके जाओ, वो जो दूसरा है एंटीजन टेस्टिंग वो मत कराना। And please avoid all this things. And the basic thing to remember is call letter को किताब की तरह पढ़ो, कवर से कवर, यानी पहले अक्षर से आखिरी अक्षर, एक एक शब्द जैसा बोला है वैसा अगर आप पढ़ोगे तो कोई इशू नहीं होगा, सारे डॉक्यूमेंट आपके पास होंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपका एटलीस्ट पहले दिन वहाँ ठीक से बीतेगा, वरना बहुत दिमाग ख़राब होता है और आपको वापस भेज देंगे। ए एफ एस बी में तो फिर भी ठीक है, थोड़ी बहुत इंसानियत बची हुई है, वो दूसरा डेट आपको दे सकते हैं, बट आर्मी या नेवी में तो बिल्कुल एक्सपेक्ट मत करना, आपकी कोई नहीं सुनेगा और आर्मी वाले तो भगा ही देंगे आपको। तो इस तरह से अगर आप डॉक्यूमेंट्स अरेंज करके ले जाओ, I think it will be good for you. और बैग भी आपका एक सेट में पूरा आ जाएगा, depending on the luggage that you carry. So this was all, just because one of the candidates requested in the comment section कि फोल्डर का एक बना दो आप, तो ये मैंने आपके लिए बना दिया है, बेसिक सा है, कोई बड़ी बात नहीं है इसमें, ठीक है। अगर कोई सवाल है तो नीचे कमेंट में डाल देना, मैं आंसर कर दूंगा। चलो फिर रखते हैं अभी।